नमस्कार, जय गौ माता मित्रों, राम राम। कैसे हैं आप सब? और मित्रों आ, जब ये वीडियो आप देख रहे होंगे मैं उस समय ओमान में रहूँगा, तो इंडिया में नहीं रहूँगा। तो मैं एडवांस में आपको दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहता था, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। तो ये जो दीपों का तैयार त्यौहार है, प्रकाश का त्यौहार है, आपके जीवन में खुशियाँ लाए और आपका पूरा वर्ष मंगलमय हो, उसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। और दीपावली के दिन दूसरे दिन जैसे हमारे क्षेत्र में गायों के हम लाल रंग से जो गायों को पेंट करते हैं, यानी कि उस जो एक कपड़ा लेके उसके ऊपर जो लगाते हैं, अच्छी मतलब डिज़ाइन बनाते हैं और उनके सींग भी रंगते हैं और गोबर के गोवर्धन जी बनाते हैं। गोवर्धन, जो गोबर को धन की आ, मतलब उपाधि दी गई है या गोबर को धन माना गया है, तो गोबर के गोवर्धन बनाए जाते हैं। और पंद्रह दिन बाद यानी कार्तिक पूर्णिमा को, अमावस्या को दीपावली होती है और कार्तिक पूर्णिमा को वो गोवर्धन, मुझे आज भी याद है कि मेरे बचपन में हम क्या करते हैं कि गोवर्धन वो वहाँ से ऊपर से गायें निकलती रहती थी, आ, मतलब गोवर्धन उस जगह पे घर के मुख्य द्वार के सामने जहाँ गायें हमेशा बाहर चरने के लिए जाती थी उस जगह पे, ताकि गायों के पाँव पड़े और वो गोवर्धन आ, जो गोबर है वो बिखरे। तो वो एक खुशी का और कहूँ तो एक समृद्धि का सूचक होता था। तो आज भी वो परंपरा गाँवों में जिंदा है और लगभग लगभग काफ़ी क्षेत्रों में मैंने ये देखी। हमारे इधर मारवाड़ में तो है और आपके क्षेत्र में भी मुझे लगता है कि ये परंपरा अभी भी होगी। जो लोग भाई लोग देसी गोवंश को पालते हैं उनको ज़रूर पता होगा। और आपके क्षेत्र में किस प्रकार से मनाई जाती है वो भी आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताइए। तो फिर क्या करते थे हम लोग, क्या करते थे, गोवर्धन को लेके एक झोली में और पूरे गांव में पूर्णिमा के दिन, और उस दिन पूर्णिमा के दिन हमारे क्षेत्र में जैसे पुष्कर मेला भी पूर्णिमा में फुल मून में रहता है। तो हालांकि पुष्कर थोड़ा सा दूर है, सौ किलोमीटर दूर है, लेकिन हम क्या करते थे कि हमारी जो लोकल भाषा में आ, मतलब इस प्रकार से बोलते थे कि हालो गोवर्धन मेले हालो, मूंगफली गुजरात खाओ, पूनम दिन पाचाओ, मतलब पुष्कर के मेले चलो। हम पुष्कर के मेले मतलब वो गोवर्धन का जो आ, गायों के खुरों से जो गोवर्धन बनाया जाता है वो टूट जाता था, वो गोबर हम क्या है पूरे गांव में बिखेर के आते थे और गांव के बाहर तक जाके, और फिर मतलब ऐसा बोलते थे भाई मूंगफली जो हम है वो गुजरात की मूंगफली है, अच्छी है, मीठी मूंगफली, वो खा के आओ और पूर्णिमा के दिन वापस आओ। इस प्रकार से हम करते थे। और आज भी बच्चे, कुछ बच्चे करते हैं, लेकिन आजकल के बच्चे मोबाइल में ज़्यादा बिजी होने की वजह से ये धीरे धीरे परंपरा अब लुप्त होती जा रही है, लोग भूल रहे हैं। लेकिन मुझे आज भी याद है। हाँ, अब क्या है कि मेरे घर पे गोवर्धन बनाया जाता है, उसके ऊपर दीपक जलाया जाता है और जो घास का तिनके होते हैं उनके चार तिनकों से वो इस प्रकार से मतलब बनाया जाता है कि जैसे भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन को धारण करके अपनी अंगुली पे और जैसे ब्रजवासियों को बचाया था वैसे हमारी रक्षा करना और हमारे गोधन और सब स्वास्थ्य से और हर प्रकार से रक्षा करना, इस प्रकार की कामना करते हैं और वो आज भी हमारे यहाँ पे प्रचलित है। हालांकि अब गो पालने वाले कम बचे हैं, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत परंपराएं अभी भी जिंदा है। तो मुझे लगता है कि एक सोशल मीडिया के माध्यम से आपको भी बताऊं तो कुछ परंपराएं ज़रूर, जो भी भाई गौशाला चलाता है या गोवंश को चाहे आप, आपके पास एक गोधन भी क्यों नहीं हो, लेकिन आप ज़रूर करें और अपने बच्चों को भी बताएं ताकि हमारी जो सनातनी परंपरा है उसको लोग जानें और आगे से आगे हम नेक्स्ट जनरेशन को उस परंपरा से अवगत कराएं। और अगेन मैं आपको दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशा करता हूं कि आपके परिवार, गोधन, गांव और सब अच्छे होंगे और सबको स्वास्थ्य, अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त हो और अच्छी आपको आर्थिक स्थिति भी अच्छी हो, आपको अच्छी कमाई हो। क्योंकि दीपावली का त्यौहार जो बिजनेस वर्ग है भारत में उनके लिए न्यू फाइनेंशियल ईयर होता है कि नए बही खाते उस दिन स्टार्ट किए जाते हैं, पुराने बही खाते बंद किए जाते हैं और नया हिसाब शुरू किया जाता है। तो लगभग मारवाड़ी फैमिलीज में तो ऐसा है और गुजरातियों में भी है, लेकिन मुझे लगता है कि काफ़ी जो बिजनेस फैमिलीज है परंपरागत रूप से उनमें भी ये परंपरा आज भी है। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए, नए व्यूअर्स भाई लोग प्लीज़ चैनल को ज़रूर सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो। धन्यवाद मित्रों, जय गौ माता।